हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा नौवीं के हिंदी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग एक का अध्याय छः अध्याय छः जिसमें हरिशंकर परसाई जी द्वारा लिखित एक व्यंग रचना दी गई है जिसका नाम है premchand ke phate joote। बच्चों, हरिशंकर परसाई जी अपनी व्यंग रचना के लिए प्रसिद्ध हैं। व्यंग रचना कहने का अर्थ होता है बच्चों, करवी से करवी बात भी हम किसी को हंसी मजाक में कह दें तो उसे बुरा नहीं लगता। हम अपनी बातों को कह भी देते हैं और सामने वालों को उसका बुरा भी नहीं लगता। तो व्यंग रचना इट मीन्स हंसी मजाक में की गई रचना, यानी हंसी मजाक में कही गई बातें। तो चलिए देर न करते हुए हम इस रचना को पढ़ते हैं कि लेखक ने इसमें क्या कहा है। अब देखिए, लेखक कहते हैं प्रेमचंद का एक चित्र मेरे सामने है। उन्होंने किसका एक चित्र देखा है? प्रेमचंद जी का। पत्नी के साथ फोटो खिंचा रहे हैं। सिर पर किसी मोटे कपड़े की टोपी पहने हुए हैं, कुर्ता और धोती पहने हैं। कनपट्टी कैसी है? चिपकी हुई है। गालों की हड्डियां उभर आई है, पर घनी मूछें चेहरे को भरा भरा बतलाती हैं। अब यहाँ देखिए बच्चों, इस लेख में जो हमारे लेखक हैं परसाई जी, उन्होंने प्रेमचंद जी के व्यक्तित्व की सादगी दर्शाई है और साथ ही उन्होंने एक रचनाकार की अंतर्वेदी सामाजिक दृष्टि का भी विवेचन इसमें किया है। आज के समय में बच्चों दिखावा बहुत ज़्यादा है। अगर हम सब पिक्चर खिंचवाने के लिए जाते हैं या फ़ोटो खिंचवाने जाते हैं तो हम सब बहुत सज सवर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर जो प्रेमचंद जी हैं वो बहुत ही सादे विचारधारा के व्यक्ति हैं। एक बहुत बड़े साहित्यकार होने के बावजूद भी बहुत ही सादे विचारधारा वाले इंसान हैं। तो लेखक ने premchand ke phate jute के माध्यम से आज की दिखावे की प्रवृत्ति एवं अवसरवादिता पर व्यंग किया है। ठीक है बच्चों, क्योंकि यह एक क्या है, व्यंग लेख है। पाँव में कैनवस के जूते हैं जिनके बंद बेतरतीब बंधे हैं। कैसे जूते पहने हैं उन्होंने? कैनवेस के जूते पहने हैं। और उसके बंद कैसे हैं? बेतरतीब, यानी उल्टा फुल्टा जैसे ही वो बंधा हुआ है। लापरवाही से उपयोग करने पर बंद की सिरों पर ही लोहे की पतरी निकल आती है और छेदों में बंद डालने में परेशानी होती है।
तब बंद कैसे भी कस लिए जाते हैं। अब देखिए लेखक यह भी बता रहे हैं कि जो जूता उन्होंने पहना है उस जूते में जो फीता बांधा जाता है वो बहुत ही उल्टे फुल्टे तरीके से बंधा हुआ है। मतलब यहाँ पर प्रेमचंद जी ने कोई दिखावा नहीं किया है। फ़ोटो खिंचवाना है वो जैसे थे उसी तरीके से फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। अगर हम लोगों को फ़ोटो खिंचवाना हो तो हम क्या करते हैं, अच्छे अच्छे कपड़े पहन लेते हैं, बालों को संवार लेते हैं, क्रीम पाउडर पोत के और गोरे हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर प्रेमचंद जी के फ़ोटो में ऐसा कुछ लेखक को नहीं दिख रहा है। आगे कहते हैं कि दाहिने पाँव का जूता ठीक है। दाहिने पाँव का जूता कैसा है? ठीक है, मगर बाएं पाँव के जूते में बड़ा छेद हो गया है जिसमें से उंगली बाहर निकल आई है। अब एक महान साहित्यकार, महान लेखक, उनके जूते में क्या हो रखा है? छेद। इससे उनकी आर्थिक परिस्थिति जो है वह बतलाया है लेखक ने कि एक महान साहित्यकार होने के बावजूद भी उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी। मेरी दृष्टि इस जूते पर अटक गई। किसकी दृष्टि अटक गई बच्चों? लेखक की। सोचता हूँ फोटो खिंचाने की अगर यह पोशाक है तो पहनने की कैसी होगी। अब उनको देख करके लेखक यह सोचने के लिए मजबूर हो गए कि इस तरीके से अगर कोई व्यक्ति फोटो खिंचाता है तो सोचिए वो कैसे ज़िंदगी बिताता होगा। आगे कहते हैं नहीं, इस आदमी की अलग अलग पोशाकें नहीं होगी, इसमें पोशाकें बदलने का गुण नहीं है, यह जैसा है वैसा ही फोटो में खिंच जाता है, यानी इस व्यक्ति में दिखावापन नहीं है। अब लेखक कहते हैं कि अगर किसी और को फोटो खिंचवाना होता तो बहुत ही अच्छे तरीके से क्या करता, सज संवर लेता। लेकिन प्रेमचंद जी के पास जो पोशाक थी उन्होंने उसी को पहना और उसी तरीके से उन्होंने फ़ोटो खिंचवाया। उनकी फ़ोटो में कोई भी दिखावापन नहीं झलक रहा है। आगे लेखक बताते हैं, मैं चेहरे की तरफ देखता हूँ, क्या तुम्हें मालूम है मेरे साहित्यिक पुरखे की तुम्हारा जूता फट गया है और उंगली बाहर दिख रही है। यह किससे कह रहे हैं? उस फोटो में जो प्रेमचंद जी हैं उनसे कह रहे हैं कि साहित्यिक पुरखे यानी तुम जो महान साहित्यकार हो, मैं तुमसे कह रहा हूँ कि तुम्हारे जूते क्या हो गए हैं, फट गए हैं और उससे तुम्हारे पाँव की उंगलियां बाहर तक दिखाई दे रही हैं। क्या तुम्हें जरा भी इसका एहसास नहीं है?
जरा लज्जा, संकोच या झेप नहीं है। अब कह रहे हैं कि तुम जो ऐसे ही फोटो खिंचाने के लिए चले आए, तुम में जरा भी शर्म नहीं था जो ये फटे जूते पहन के आ गए। अब यहाँ देखिए, यह लेख बहुत ही व्यंग तरीके से कहा गया है कि जिसको सुनकर किसी को बुरा भी नहीं लगेगा और लोग बातों को समझ भी जाएंगे। तो आगे कहते हैं कि क्या तुम इतना भी नहीं जानते कि धोती को थोड़ा नीचे खींच लेने से उंगली ढक सकती है। अब कहते हैं कि तुम्हारा जूता फटा हुआ था तो तुम अपनी धोती ही थोड़ा नीचे कर लेते, तुम्हारा फटा जूता नहीं दिखता किसी को। तो यहाँ लेखक इस तरीके से क्यों कह रहे हैं? तो यहाँ जो लेखक हैं वह प्रेमचंद के फटे जूते को देख करके बहुत ही आश्चर्यचकित हो गए और कहते हैं कि फ़ोटो खिंचाने की अगर यह पोशाक है तो पहनने के लिए कैसी होगी। अगर मान लीजिए किसी के जूते में छेद होगा तो क्या वो जूता पहन के फ़ोटो खिंचवाएगा? अगर उसमें से उसकी उंगली निकल रही है तो बिल्कुल नहीं खिंचवाएगा। फिर भी तुम्हारे चेहरे पे क्या है? बेपरवाही और विश्वास, यानी तुम्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है कि तुम्हारे जूते फटे हुए हैं, तुम मुस्कुरा रहे हो। अब देखिए आगे लेखक वही बातें कह रहे हैं कि फिर भी तुम्हारे चेहरे पर बेपरवाही है, यानी तुम्हें कोई परवाह नहीं है कि दुनिया क्या कहेगा, और तुम्हारे चेहरे पर एक विश्वास झलकती है। फोटोग्राफर ने जब रेडी प्लीज़ कहा होगा तब परंपरा के अनुसार तुमने मुस्कान लाने की कोशिश की होगी। दर्द के गहरे कुएं के तल में कहीं पड़ी मुस्कान को धीरे धीरे खींचकर ऊपर निकाल रहे होगे। बीच में ही क्लिक करके फोटोग्राफर ने थैंक यू कह दिया होगा। विचित्र है यह अधूरी मुस्कान, यह मुस्कान नहीं, इसमें उपहास है, व्यंग है। तो देखा बच्चों, लेखक क्या कह रहे हैं कि यह प्रेमचंद की जो फोटो है, जो उनकी मुस्कान है, यह मुस्कान नहीं है बल्कि क्या है, उपहास है, एक व्यंग है। एक लेखक की ऐसी स्थिति पर हरिशंकर परसाई जी ने व्यंग किया है कि यह बहुत बड़ी विडंबना है कि एक महान साहित्यकार की परिस्थितियां बद से बदतर है। आगे लेखक कहते हैं यह कैसा आदमी है जो खुद तो फटे जूते पहने फोटो खिंचा रहा है पर किसी पर हंस भी नहीं रहा है। तो बच्चों यहाँ पर किस आदमी की बात हो रही है? प्रेमचंद जी की, कि खुद फटे जूते पहन करके फोटो खिंचा रहा है लेकिन किसी पर हंस नहीं रहा है। और कहते हैं कि अगर फोटो खिंचाना ही था तो ठीक जूते पहन लेते या ना खिंचवाते, क्या ज़रूरी था जूता फटा पहन के खिंचवाने का।
फोटो ना खिंचाने से क्या बिगड़ता था? शायद पत्नी का आग्रह रहा होगा और तुम अच्छा चल भाई कहकर बैठ गए होगे। मगर ये कितनी बड़ी ट्रेजडी है कि आदमी के पास फ़ोटो खिंचाने को भी जूता ना हो। मैं तुम्हारी यह फ़ोटो देखते देखते तुम्हारे क्लेश को अपने भीतर महसूस करके जैसे रो पड़ना चाहता हूँ, मगर तुम्हारी आंखों का यह तीखा दर्द भरा व्यंग मुझे एकदम रोक देता है। अब यहाँ लेखक कहते हैं कि तुम्हारी स्थिति क्या है, बहुत ही दयनीय। जिंदगी जो वह काट रहे हैं वो बहुत ही मुश्किलों से घिरी हुई जिंदगी है, फिर भी वह मुस्कुरा रहे हैं। अपने दर्द को, अपनी परेशानियों को किसी के सामने नहीं ला रहे हैं। तो यह एक महान व्यक्ति ही कर सकता है जो परिस्थितियों के विपरीत अपनी जिंदगी जीता है। लेखक कहते हैं कि तुम फोटो का महत्व नहीं समझते। समझते होते तो किसी से फोटो खिंचाने के लिए जूते मांग लेते। लोग तो मांग के फोटो से वर दिखाई करते हैं और मांगे की मोटर से बारात निकालते हैं। फोटो खिंचाने के लिए तो बीवी तक मांग ली जाती है, तुमसे जूते ही मांगते नहीं बने। तुम फोटो का महत्व नहीं जानते। लोग तो इत्र चुपड़ कर फोटो खिंचाते हैं जिससे फोटो में खुशबू आ जाए। गंदे से गंदे आदमी की फ़ोटो भी खुशबू देती है। तो लेखक अब फ़ोटो का महत्व समझा रहे हैं और कहते हैं कि देखिए, इस ज़माने में ऐसे ऐसे दिखावटी लोग हैं जो फ़ोटो खिंचवाने के लिए क्या करते हैं, दूसरों से चीज़ें मांग लेते हैं। अगर वर दिखाई करनी हो तो दूसरों से कोट मांग के पहन लेते हैं। और कुछ लोगों के बारे में तो यह भी कहते हैं कि कुछ लोग बहुत सारे खुशबू यानी सेंट छिड़क करके फ़ोटो खिंचवाते हैं ताकि उनकी फ़ोटो में खुशबू हो। तो यहाँ दिखावटीपन को लेखक ने दर्शाया है कि इस दुनिया में बहुत लोग दिखावटी प्रवृत्ति के हैं। और प्रेमचंद जी के बारे में कह रहे हैं कि तुम कैसे सिंपल और साधारण इंसान हो, इतना महान होने के बावजूद भी तुम्हारे अंदर दिखावा नाम मात्र का भी नहीं है। टोपी आठ आने में मिल जाती है और जूते उस जमाने में भी पाँच रुपए से कम में क्या मिलते होंगे। जूता हमेशा टोपी से कीमती रहा है। अब तो जूते की कीमत और बढ़ गई है और एक जूते पर पच्चीसों टोपियां न्यौछावर हो जाती हैं। तुम भी जूते और टोपी के आनुपातिक मूल्य के मारे हुए थे। यह विडंबना मुझे इतनी तीव्रता से पहले कभी नहीं चुभी जितनी आज चुभ रही है।
जब मैं तुम्हारा फटा जूता देख रहा हूँ तो महान कथाकार, उपन्यास सम्राट, युग प्रवर्तक जाने क्या क्या कहलाते थे, मगर फोटो में भी तुम्हारा जूता फटा हुआ है। लेखक कहते हैं कि टोपी तो आठ आने में मिल जाती है, क्या तुम्हारे पास इतने भी पैसे नहीं थे कि तुम स्वयं के लिए टोपी खरीद सको, तुम स्वयं के लिए जूता खरीद सको? कहते हैं कि माना कि उस समय में जूते महंगे थे, लेकिन पाँच रुपए तुम जैसे महान कथाकार, सम, उपन्यास सम्राट, युग प्रवर्तक के लिए कोई बात नहीं थी। यह कैसी विडंबना थी कि तुम स्वयं के लिए कुछ भी नहीं खरीद सकते थे। जो समाज को बदल रहा है उसकी आर्थिक स्थिति उस समय कैसी थी बच्चों? बहुत ही दयनीय। प्रेमचंद जी ने अपने लेखन के माध्यम से समाज को एक नई दिशा प्रदान की। तो इंसान का जो वास्तविक स्वरूप होता है बच्चों, वह दिखावे में नहीं होता है, उसकी वास्तविकता में होती है। तो हम सबको दिखावे से ऊपर उठना चाहिए और वास्तविकता में जीना चाहिए। अब देखिए लेखक बता रहे हैं कि मेरा जूता भी कोई अच्छा नहीं है, यूँ ऊपर से अच्छा दिखता है, उंगली बाहर नहीं निकलती, पर अंगूठे के नीचे तला फट गया है। अब हरिशंकर परसाई जी अपने बारे में भी कह रहे हैं कि मैं तुम्हारा फटा जूता देख करके उस पर व्यंग कर रहा हूँ, लेकिन मेरे भी जूते अच्छे नहीं हैं, ऊपर से तो बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं, लेकिन तला जो है वो फटा हुआ है, यानी तलवे के नीचे फटा हुआ है। अंगूठा जमीन से घिसता है और पैनी मिट्टी पर कभी रगड़ खाकर लहू लुहान भी हो जाता है। लहू लुहान कहने का अर्थ है बच्चों, चोट लगने के बाद खून से सन जाना। तो कहते हैं कि मेरा जूता तले से फटा हुआ है, कभी-कभी मेरा अंगूठा जमीन से घिस जाता है और रगड़ खा करके लहू लुहान यानी खून से भर जाता है, लथपथ हो जाता है। पूरा तला गिर जाएगा, पूरा पंजा छिल जाएगा, मगर उंगली बाहर नहीं दिखेगी। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लेखक किस ओर इशारा कर रहे हैं? दिखावटी प्रवृत्ति की ओर, कि परिस्थितियां तो मेरी भी वैसी ही हैं, मेरी भी आर्थिक स्थिति कुछ अच्छी नहीं है, लेकिन फर्क बस इतना है कि मेरा दिखता नहीं है और तुम्हारा दिख रहा है।
तो कहते हैं लेखक कि तुम्हारी उंगली दिखती है पर पांव सुरक्षित है, मेरी उंगली ढकी है पर पंजा नीचे से घिस रहा है। तुम पर्दे का महत्व नहीं जानते, हम पर्दे पर कुर्बान हो जाते हैं। यानी तुम्हें दिखावा से कोई मतलब नहीं है, तुम दिखावटी प्रवृत्ति से बहुत ऊपर हो, लेकिन हम आज भी किस प्रवृत्ति में जी रहे हैं? दिखावटी प्रवृत्ति में। तो यह क्या है बच्चों? यह समाज के ऊपर एक व्यंग है। लेखक इस माध्यम से समाज को क्या करना चाहते हैं? जागृत करना चाहते हैं कि हमें किस प्रवृत्ति का होना चाहिए, वास्तविक प्रवृत्ति का। कभी-कभी आप लोगों ने देखा होगा कुछ बच्चे बहुत ही दिखावटी प्रवृत्ति के होते हैं, यानी बहुत सारी बातें ऐसा करते हैं, ऐसा कहते हैं जो उनके पास होता ही नहीं है। तो हम सबको किस प्रवृत्ति का होना चाहिए? वास्तविक। जो लोग वास्तविकता में जीते हैं जीवन में वही सक्सेस होते हैं, वही सफल होते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं कि लेखक ने आगे क्या कहा है। आगे कहते हैं, तुम फटा जूता बड़े ठाठ से पहने हो, मैं ऐसा नहीं पहन सकता। फोटो तो जिंदगी भर इस तरह नहीं खिंचाऊंगा, चाहे कोई जीवनी बिना फोटो के ही छाप दे। कहते हैं देखो तुमने तो भाई ऐसे फोटो खिंचवा लिए, लेकिन मैं जीवन में ऐसा कभी नहीं कर सकता, है ना। यानी मैं अपने ऊपर एक आडंबर, एक दिखावे का जो बोझ है उसको उठाए रखूंगा। देखिए लेखक ने कितना बड़ा व्यंग किया है समाज पर कि हम क्या करेंगे, दिखावे का एक बोझ उठा के रखेंगे, हम तुम्हारी तरह नहीं हैं जो अपनी वास्तविकता से समाज को अवगत करा दे। तो अपनी वास्तविकता को छुपाने वाला इंसान जो है वह जीवन में कभी सक्सेस नहीं होता है बच्चों। इसीलिए कभी भी हमें आडंबरों में नहीं जीना चाहिए, वास्तविकता में जीना चाहिए। लेखक कहते हैं कि तुम्हारी यह व्यंग मुस्कान मेरे हौसले पस्त कर देती है। यहाँ क्यों कह रहे हैं कि मेरे हौसले पस्त कर देती है? हरिशंकर परसाई जी भी एक महान लेखक हैं, एक साहित्यकार हैं, फिर ऐसा क्यों कहते हैं कि तुम्हारी यह व्यंग मुस्कान जो है वह मेरे हौसले पस्त कर देती है, यानी मेरे अंदर के दिखावटी प्रवृत्ति को क्या करती है, हतोत्साहित करती है। क्या मतलब है इसका? कौन सी मुस्कान है यह? क्या होरी का गोदान हो गया? क्या पूस की रात में नील गाय हल्कू का खेत चढ़ गई? क्या सुजान भगत का लड़का मर गया क्योंकि डॉक्टर क्लब छोड़कर नहीं आ सकते? तो देखिए यहाँ पर उनके प्रसिद्ध उपन्यास की चर्चा लेखक कर रहे हैं।
होरी जो है वह गोदान का मुख्य पात्र है। पूस की रात में हल्कू, पूस की रात कहानी आप लोगों ने पढ़ी होगी, उसमें हल्कू इसका मुख्य पात्र है। तो ये जो कहानियाँ हैं वो बहुत ही प्रसिद्ध कहानी है, बहुत ही फेमस कहानी है। आपने सुजान भगत की कहानी भी पढ़ी होगी। इस कहानी में क्या होता है, सुजान भगत का बेटा बहुत बीमार होता है और वह अपने बेटे को खाट पे उठा करके डॉक्टर के पास ले जाता है, लेकिन डॉक्टर उसके बेटे को उस समय नहीं देखता है क्योंकि वह क्लब छोड़ना नहीं चाहता था। लेकिन जब डॉक्टर का बेटा सांप काटने की वजह से मर गया था तो यही सुजान भगत था जो उसे जीवित किया था। तो इसीलिए कहते हैं कि हमें हमेशा क्या करना चाहिए, वास्तविकता में जीना चाहिए। यहाँ एक डॉक्टर होने के नाते इसका सबसे पहला फ़र्ज़ था उस बच्चे को बचाना, लेकिन यह दिखावटी प्रवृत्ति का इंसान था तो सबसे पहले इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंस रखता था क्लब, ना कि इंसान। ठीक है, तो ये जो उपन्यास, ये जो कहानियाँ हैं बच्चों, वो बहुत ही अच्छी कहानियाँ हैं। यदि आप लोगों ने नहीं पढ़ा है, नहीं सुना है, तो इस कहानी को सुनिए, पढ़िए, इससे आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और बच्चों, प्रेमचंद जी अपनी इन साहित्यिक रचनाओं की वजह से ही आज भी जाने जाते हैं। उनकी कहानियों से लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलता है। लेखक कहते हैं, नहीं मुझे लगता है माधो औरत के कफन के चंद की शराब पी गया, वही मुस्कान मालूम होती है। अब यहाँ कफन उनकी बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास है जिसमें माधो जो है वह मुख्य पात्र है और वह जो अपनी पत्नी के लिए कफन के लिए चंदा इकट्ठा किया था उससे वह शराब पी जाता है। तो कहते हैं कि मुझे लगता है कि तुम्हारी जो फोटो में ये मुस्कान है वह बिल्कुल वैसी ही मुस्कान है, बेपरवाह वाली मुस्कान। मैं तुम्हारा जूता फिर देखता हूँ, कैसे फट गया यह, मेरी जनता के लेखक। जनता के लेखक यानी जनता के लिए लिखने वाले, समाज को जनता के लिए जागरूक करने वाले। यहाँ पर हरिशंकर परसाई जी प्रेमचंद जी को क्या कह रहे हैं? जनता का लेखक यानी समाज के लिए जीने वाला, समाज के भविष्य को उजागर करने वाला। उनसे यह प्रश्न पूछ रहे हैं कि तुम्हारे ये जूते कैसे फट गए? क्या बहुत चक्कर काटते रहे? क्या बनिए के तगादे से बचने के लिए मील दो मील का चक्कर लगाकर घर लौटते रहे?
अब देखिए, ये लेखक ने उनकी आर्थिक स्थिति को भी बताया है कि क्या तुम्हारी आर्थिक स्थिति इतनी खराब थी कि तुम अपने घर का राशन पानी भी नहीं ला सकते थे, और इस वजह से क्या तुम्हें मीलों चलना पड़ता था, क्या तुम्हें बनिया से बचना पड़ता था, यानी बनिया जो फॉर्च्यून का दुकान करते हैं उनसे। यानी उनकी आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी कि वो अपने जीवन को सही तरीके से चला पाए। तो यहाँ आप इमेज में देख रहे होंगे बच्चों, यहाँ उनकी जो उंगलियाँ हैं वह जूते से बाहर दिख रही है। चक्कर लगाने से जूता फटता नहीं, घिस जाता है। कुंभन दास का जूता भी फतेहपुर सीकरी जाने आने में घिस गया था। कुंभन दास कौन है बच्चों? क्या आप लोगों में से कोई जानता है कुंभन दास? कुंभन दास जी भक्ति काल के कवि हैं, या कहिए कि भक्ति काल के एक भक्त हैं, ठीक है, जिनको अकबर ने बुलाया था। तो कुंभन दास जी फतेहपुर से सीकरी तक चल करके उनसे मिलने गए थे। तो यहाँ पर उनका उदाहरण देते हुए कहते हैं कि क्या तुम कुंभन दास जी की तरह फतेहपुर से चल कर के सीकरी तक गए थे जो तुम्हारे जूते घिस गए, फट गए? उसे बड़ा पछतावा हुआ। उसने कहा, आबत जात पनहिया घिस गई, बिसर गयो हरि नाम। अब यहाँ पे किसे पछतावा हुआ? कमेंट करके फटाफट बताएं बच्चों कि यहाँ लेखक किसके बारे में कह रहे हैं कि किसे पछतावा हुआ। यहाँ पछतावा हुआ कुंभन दास जी को। वो तो हरि के भजन को रटने वाले थे, फिर कैसे वह किसी राजा के बुलावे पर फतेहपुर से सीकरी चले गए? और फतेहपुर से सीकरी जाते हुए क्या हो गया? पन्हैया घिस गई, यानी जो जूता उन्होंने पहन रखा था वो घिस गया और हरि का नाम बिसर गए, यानी जो वह ईश्वर भजन में लगे रहते थे उनका नाम भूल गए। और देखिए आगे कुंभन दास जी ने क्या कहा, और ऐसे बुलाकर देने वालों के लिए कहा था। कैसे बुलाकर? अब राजा ने कुंभन दास जी को बुलाया है ना, तो उसी पे कहते हैं जिनके देखे दुख उपजत है, यानी जिनको देख करके दुख होता है, तिनको करबो परे सलाम, यानी उनको दूर से ही प्रणाम कर लेना चाहिए। चलने से जूता घिसता है, फटता नहीं। तुम्हारा जूता कैसे फट गया? मुझे लगता है तुम किसी सख्त चीज़ को ठोकर मारते रहे हो। तो यहाँ देखिए सख्त चीज़ लेखक ने किसे कहा है? यहाँ पर जो लेखक ने सख्त चीज़ का प्रयोग किया है बच्चों, ये किसके लिए किया गया है?
ये समाज में जो रूढ़ी विचारधारा के लोग हैं उनके लिए प्रयोग किया गया है कि मुझे लगता है कि तुम उस पहाड़ को हिलाना चाहते हो, यानी उस विचारधारा को बदलना चाहते हो जो समाज में फैला हुआ है, जिस वजह से तुम्हारे जूते फट गए हैं। कोई चीज़ जो परत पर परत सदियों से जम गई है, उसे शायद तुमने ठोकर मार मार कर अपना जूता फाड़ लिया है। और कहते हैं कि कोई टीला जो रास्ते पर खड़ा हो गया था, उस पर तुमने अपना जूता आजमाया होगा। तो यहाँ बच्चों जो टीला है, पहाड़ है, वो पहाड़ किस लिए प्रयोग किया लेखक ने? तो यहाँ पर लेखक ने पहाड़ शब्द से समाज की समस्याओं की ओर हमारा ध्यान जो है वह अग्रसर करने की कोशिश की है। तो बच्चों यहाँ पर लेखक ने समाज में फैली समस्याओं की ओर हमारे ध्यान को अग्रसर करते हुए कहते हैं कि शायद तुमने अपना जूता जो है इस पर आजमाया होगा, यानी तुम उन समस्याओं को दूर करना चाहते होगे जिस वजह से तुम्हारा जूता फट गया है। तुम उससे बचाकर उसके बगल से भी तो निकल सकते थे, टीलों से समझौता भी तो हो सकता था। सभी नदियां पहाड़ थोड़े ही फोड़ती हैं, कोई रास्ता बदलकर घूमकर भी तो चली जाती हैं। तो देखिए लेखक कहते हैं कि तुम जो समाज की समस्याओं को सुलझाना चाहते थे, तुम उससे निकल भी तो सकते थे, यानी तुम उसे अनदेखा भी तो कर सकते थे। तुम्हें क्या ज़रूरत थी इन सब चीज़ों में पड़ने की? तुम अपना रास्ता बदल करके अपनी ज़िंदगी जीते। तुम समझौता कर नहीं सके। क्या तुम्हारी भी वही कमजोरी थी जो होरी को ले डूबी, वही नेम धर्म वाली कमजोरी? नेम धर्म उसकी भी जंजीर थी, मगर तुम जिस तरह मुस्कुरा रहे हो उससे लगता है कि शायद नेम धर्म तुम्हारा बंधन नहीं था, तुम्हारी मुक्ति थी। तो यहाँ कहते हैं कि जिस तरह होरी अपने नेम धर्म में बंधा हुआ था, अपने कर्म कांडों में बंधा हुआ था, तुम भी उसी तरह समाज में जो ये विडंबनाएं फैली हुई थी उससे समाज को बाहर निकालने में फंसे हुए थे। तुम्हारी या पाँव की उंगली मुझे संकेत करती सी लगती है, जिसे तुम घृणित समझते हो। घृणित कहने का अर्थ है बच्चों घृणा करना। उसकी तरफ हाथ भी नहीं, पाँव की उंगली से इशारा करते हो। तुम क्या उसकी तरफ इशारा कर रहे हो जिसे ठोकर मारते मारते तुमने जूता फाड़ दिया? आप समझ ही गए होंगे लेखक किस ओर इशारा कर रहे हैं।
समाज की परिस्थितियों की ओर इशारा कर रहे हैं। मैं समझता हूँ तुम्हारी उंगली का इशारा भी समझता हूँ और यह व्यंग मुस्कान भी समझता हूँ। व्यंग मुस्कान, यह जो तुम्हारे चेहरे पे मुस्कान है वह एक व्यंग है। किसके ऊपर? तो उन सभी लेखकों के ऊपर जो समाज की विडंबनाओं को देखकर भी चुप हैं। तुम मुझ पर या हम सभी पर हंस रहे हो, उन पर जो उंगली छिपाए हैं और तलुआ घिसाए चल रहे हैं, यानी जो दिखावटी प्रवृत्ति के लोग हैं उन पर यह व्यंग है। उन पर जो टीले को बरकरार बाजू से निकल रहे हैं। तुम कह रहे हो मैंने तो ठोकर मार मार कर जूता फाड़ लिया, उंगली बाहर निकल आई पर पाँव बच रहा है। मैं चलता रहा मगर तुम उंगली को ढांकने की चिंता में तलवे का नाश कर रहे हो। तुम चलोगे कैसे? मैं समझता हूँ, मैं तुम्हारे फटे जूते की बात समझता हूँ, उंगली का इशारा समझता हूँ, तुम्हारी व्यंग मुस्कान समझता हूँ। तो देखिए लेखक ने यहाँ बहुत बड़ी बात कही है बच्चों। लेखक कहते हैं कि यह जो प्रेमचंद जी के चेहरे पर व्यंग पूर्ण मुस्कान है, यह उन लेखकों पर है जो वास्तविकता से अनभिज्ञ हैं, जो वास्तविकता से स्वयं को दूर रखते हैं। उनके लेखों में वास्तविकता नहीं दिखती बल्कि एक दिखावापन दिखता है। इन सब चीज़ों से दूर है। यह व्यंग आपको कैसी लगी कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। यदि आपका कोई प्रश्न या सुझाव है तो आप अपने प्रश्न और सुझाव हमें कमेंट में अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। मिलते हैं आपसे इसी अध्याय के प्रश्न अभ्यास के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।